साथियो तीन तीन महिनों का दो दो महिनों का पैमेंट आपके अकाउंट में एक साथ क्रेडिट होने वाला है दोस्तो आज अपने इस वीडियो में बात करेंगे कि जिन जिलों का तीन तीन महिनों का दो दो महिनों का बिल पास हो चुका है जैसे काफी ऐसे जिले हैं जिनका भई सितंबर अक्टूंबर नौंबर तक का बिल पास हो चुका है लेकिन पैमेंट नहीं आया ठीकिन और उसके बाद सातियों क्या बेरोजगारी बत्ता अब 5500 हो सकता है या नहीं इस पर भी पर एक बार डिसकस करेंगे उससे पहले आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवे अपने रिमार्ग के उप्शन को हट वाई है यदि वेरिफाई पैंडिंग का उप्शन आ रहा है तो आपका भी नौंबर मां का बिल पास हो जाएगा ठीक नहीं आपके लिए काम की बात कर रहा हूं क्योंकि कल मैंने कापी सात्यों की SSO ID को उपन किया है जिन सात्यों ने म अर्थ परवाले आप निश्चित रहना कि आपका पैमेंट है दो-दो तीन-तीन महीनों का सात्यों आपके अकाउंट में एक साथ ही आपको देखने को मिलेगा यानी 12-12,000 और 13,000 या 9,000 या 8,000 का जो पैमेंट है आपके अकाउंट में आने वाले समय में हो सकता है आपको दो-दो महीने का या तीन महीने का पैमेंट है एक साथ अकाउंट में देखने को मिलेगा क्योंकि दोस्तों आपका इस दुरुभाग है कि आप टेंसन जादा करते हो कि हमारा बिल पास तो हो गया तीन महीनों का लेकिन पैमेंट एक महीने का भी नहीं आया है दोस्तों मैं ह डिपाटमेंट के पास आपका बिल बेजा जाता है तो आपका जो पैमेंट होता है करम वाइज डलता है। क्योंकि आप से पहले का जिनका बिल पहुंचता है उनका पैमेंट पहले डलता है ठीक जैसे मान वो ट्रेजरी के पास आपके तीन महिने का ही पैमेंट एक साथ आपके SBI अकाउंट में करेडिट करते हैं नहीं की एक महिने का जैसे ही चित्तोडगड का क्या है सितंब्र का भी पहुँच चुका है ट्रेजरी के पास अक्टूमबर नॉवम्र का तो जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन नंबर से बिल उनके पास आएगा करम से तो तीन महिनों का वो एक साथ डालेंगे ठीक न ऐसा नहीं कि वो अक्टूम